आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली तीन दशमलव तीन के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। हमारा पहला प्रश्न है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित संख्याओं का घनमूल ज्ञात कीजिए। तो इसका मैं आ, तीसरा प्रश्न ले रहा हूं और ये तीसरा प्रश्न है ऋणात्मक संख्या है, इसका घनमूल हमें निकालना है। तो चलिए इस तरह से निकालते हैं हम। हम इसे लिख सकते हैं माइनस, ये निकालना है माइनस एक तीन तीन एक, यानी माइनस ये क्या है एक हज़ार तीन सौ इकतीस। तो इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, माइनस वन इंटू एक हज़ार तीन सौ इकतीस। अब इसे फिर हम आ, जान रहे हैं कि अगर माइनस वन का अगर हम घन करते हैं तो माइनस वन आता है, है ना, क्योंकि माइनस वन का घन मतलब minus one into minus one into minus one, तो ये हो जाता है माइनस वन। तो हम इस माइनस वन की जगह ये माइनस वन का घन लिख सकते हैं, माइनस वन का घन और गुना एक तीन तीन एक। इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, माइनस वन का घन फिर इसका घनमूल गुना ये एक हजार तीन सौ इकतीस का घनमूल। माइनस वन का घन और ये घनमूल, है ना, एक दूसरे को आ, क्या करते हैं, एक दूसरे को खत्म कर देते हैं, तो ये बच जाता है हमारा माइनस वन। और एक हजार तीन सौ इकतीस का हम घनमूल निकालते हैं तो आप यहाँ देख रहे हैं इसका अभाज्य गुणनखंड हमने किया है तो ये ग्यारह गुने ग्यारह गुने ग्यारह आ रहा है। तो इसे हम लिख सकते हैं इस तरह से ग्यारह गुने ग्यारह गुने ग्यारह, अर्थात ये माइनस वन और ये हम त्रिक बन रहा है ग्यारह का, अर्थात एक हजार तीन सौ इकतीस का हमारा घनमूल आ गया ग्यारह। तो अब माइनस वन से गुना हो गया तो ये हो गया माइनस ग्यारह। इस तरह से माइनस एक हजार तीन सौ इकतीस का हमारा घनमूल आ जा रहा है माइनस ग्यारह। ऋणात्मक जो संख्याएं हमारी आ, मिलेंगी उसको इसी तरह से हम उसका घनमूल निकालते हैं। यह हमने समझाने के लिए किया था, इसे अब हटा दे रहे हैं यहां से।
प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित संख्याओं का घनमूल निकालिए। ये जो संख्याएँ दी गई हैं ये दशमलव वाली संख्याएँ हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं कि दशमलव वाली संख्याओं का घनमूल कैसे निकालते हैं। तो मैं पहला प्रश्न ले रहा हूं, इसे हम इस तरह से लिखते हैं, शून्य दशमलव शून्य शून्य एक सात दो आठ का घनमूल। आ, इसे फिर हम भिन्न में बदल के लिखते हैं। तो भिन्न में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सात दो आठ और बटा एक पर आ, उतने ही शून्य होंगे जितना यहाँ दशमलव के बाद अंक हैं। तो यहाँ दशमलव के बाद अंक है एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः। अब हम देख रहे हैं कि ये जो घनमूल है ये इसके ऊपर भी, भी है और इसके ऊपर भी है, तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, अंश का घनमूल और हर का घनमूल। तो ये अंश का घनमूल बटा ये हर का घनमूल। तो इसे हमने क्या किया, ये अंश का घनमूल और ये हर का घनमूल। अब जैसे हम लोग पहले घनमूल निकालना सीख चुके हैं अभाज्य गुणनखंड की विधि से, तो ये 1728 का हम अभाज्य गुणनखंड करते हैं। तो ये हमने किया है ये। तो आइए इस अभाज्य गुणनखंड को लिखते हैं। तो यहाँ देख रहे हैं दो कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः और तीन तीन बार। तो इसे लिखते हैं दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, ये छः हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः। अब तीन गुना तीन गुना तीन। ठीक इसी तरह से हम इसे भी लिखते हैं। तो ये हो जाएगा दस गुना दस गुना दस गुना दस गुना दस गुना दस। क्योंकि छः शून्य थे तो दस छः बार गुना हुआ, एक दो तीन चार पाँच छः। अब हम लोग घनमूल निकालने में क्या करते थे कि त्रिक बनाते थे। तो देखिए यहाँ से यहाँ एक त्रिक हो गया, यहाँ से यहाँ एक त्रिक हो गया, यहाँ से यहाँ एक त्रिक हो गया, यहाँ से यहाँ एक त्रिक हो गया। तो अब एक त्रिक, ये जो त्रिक है इसके लिए हम बाहर निकाल लेते हैं एक दो को।
तो ये पहला वाला त्रिक के लिए दो आ गया, ये दूसरे वाले त्रिक के लिए दो आ गया और तीसरा वाला जो तीन का त्रिक है यहाँ तीन आ गया। इसी तरह से यहाँ एक त्रिक दस का है, ये दूसरा त्रिक है, तो ये पहले वाले के लिए हमने दस लिखा और ये दूसरे वाले के लिए दस। तो ये हो गया दो दूनी चार तिहाई बारह और बारह बटा एक सौ, अर्थात इसे हम लिख सकते हैं शून्य दशमलव एक दो। तो दशमलव में बदलना आप जानते हैं, यहाँ जितने शून्य हैं, यहाँ दो हैं, तो यहाँ से हम गिन लेते हैं एक दो और यहाँ दशमलव बैठाते हैं, वही हमने किया है शून्य दशमलव एक दो। तो हमारी जो दी गई संख्या थी दशमलव वाली, उसका हमारा घनमूल आ गया शून्य दशमलव एक दो। प्रश्न संख्या तीन, तीन संख्याओं के घनों का योग शून्य दशमलव तीन तीन चार एक दो पाँच है। यदि संख्याएं दो अनुपात तीन अनुपात चार में हैं तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। तो सबसे पहले मान लिया कि पहली संख्या बराबर दो एक्स, टू एक्स, दूसरी संख्या बराबर थ्री एक्स और तीसरी संख्या बराबर फोर एक्स। तो प्रश्न से, प्रश्न में क्या कहता है कि इनके घनों का योग, अर्थात टू एक्स का घन जोड़ थ्री एक्स का घन जोड़ फोर एक्स का घन, ये बराबर है शून्य दशमलव तीन तीन चार एक दो पाँच। तो टू एक्स का घन क्या होगा, आठ एक्स Cube या आठ एक्स का घन, ये थ्री एक्स का, सॉरी ये, ये हो जाएगा सत्ताईस एक्स का घन, सत्ताईस एक्स का घन और ये हो जाएगा चौंसठ एक्स का घन बराबर शून्य दशमलव तीन तीन चार एक दो पाँच। अगर हम तीनों को जोड़ते हैं तो ये हमारा आ जाता है निन्यानवे एक्स Cube और शून्य दशमलव तीन तीन चार एक दो पाँच, या एक्स Cube बराबर शून्य दशमलव तीन तीन चार एक दो पाँच बटा निन्यानवे।
अब हम आ, ये जो दशमलव वाली संख्या है इसे भिन्न में बदल देते हैं। तो ये हो जाएगा आ, तीन तीन चार एक दो पाँच बटा एक पर उतने ही शून्य होंगे जितना दशमलव के दाहिनी ओर अंक है। तो दशमलव दशमलव के दाहिनी ओर या उसके बाद जो अंक है एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पर छः शून्य हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः, और ये निन्यानवे नीचे में है। तो अब हम लोग ऊपर में करते हैं, यहाँ पर लिख रहे हैं। तो यहाँ हमारा एक्स Cube बराबर हो गया, आप यहाँ निन्यानवे से इसे काटेंगे तो आप काट के खुद से देखेंगे तो ये आ जाएगा तीन तीन सात पाँच, ये आएगा। आप खुद से इसे निन्यानवे से इसमें भाग दे के या जिस तरह से काटते हैं नौ से, फिर नौ से इसे काटेंगे, नौ से इसे काटेंगे, फिर जो आएगा फिर उसे काटेंगे, इस तरह से करते हैं हम लोग। ये प्रक्रिया आप जानते हैं। तो ये हमारा आ जाएगा इतना तीन तीन सात पाँच, और ये यहाँ पर है एक पर छः शून्य, एक दो तीन चार पाँच छः। एक्स Cube बराबर ये है तो एक्स बराबर क्या होगा, इसका घनमूल तीन तीन सात पाँच बटा एक पर छः शून्य। इसको थोड़ा सा और नीचे से करते हैं। ये इसका अर्थ ये है कि अंश का भी घनमूल होगा और हर का भी घनमूल होगा। तो आइए इसे अलग-अलग लिखते हैं, अंश का घनमूल और ये हर का घनमूल। तो इस अंश का तीन तीन सात पाँच तीन हजार तीन सौ पचहत्तर का हम अभाज्य गुणनखंड गुणनखंड करते हैं। तो यहाँ हमने किया है, ये अभाज्य गुणनखंड आया, तो इसे लिखते हैं यहाँ, ये है तीन गुना तीन गुना तीन गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच। देखिए थोड़ा सा यहाँ पर सट गया, इसे हम थोड़ा सा आ, ये आपने देख लिया, इसलिए अब हम इसके मिटा देते हैं।
तीन गुना तीन गुना तीन गुने पाँच गुने पाँच गुने पाँच, यही था। और ये हमारा है यहाँ यहाँ क्या हो जाएगा, छः शून्य है एक पर, तो ये दस गुना दस गुना दस गुना दस गुना दस गुना दस, छः बार, एक दो तीन चार पाँच छः। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि ये एक त्रिक बन रहा है, ये दूसरा त्रिक बन रहा है। तो इसका जब हम घनमूल करेंगे तो इस एक त्रिक के लिए, इसके लिए तीन आ गया और इसके लिए पाँच आ गया। और इसी तरह से यहाँ भी दो त्रिक है, एक त्रिक ये, एक त्रिक ये, यानी दस गुना दस, तो ये हो गया हमारा पंद्रह बटा एक सौ, अर्थात ये हो जाएगा शून्य दशमलव एक पाँच। तो ये किसका मान निकला, x का। अब संख्याओं का हम मान निकालेंगे, जो तीन संख्याएं कौन-कौन सी थी, तो यहां पर पहली संख्या, पहली संख्या है टू एक्स था, तो two into zero point one five, तो ये हो जाएगी शून्य दशमलव तीन गुना करके आप देख लें। और दूसरी संख्या ये है तीन गुना शून्य दशमलव एक पाँच, तो ये हो जाएगी शून्य दशमलव चार पाँच। और तीसरी संख्या हमारी होगी, तीसरी संख्या बराबर चार गुना शून्य दशमलव एक पाँच, अर्थात शून्य दशमलव छः। तो हमारी तीनों संख्याएं आ गई हैं, शून्य दशमलव तीन, शून्य दशमलव चार पाँच और शून्य दशमलव छः।